नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में हम बात करेंगे कि अगर हमारा बच्चा दूध नहीं पीता है तो हमें क्या करना चाहिए कि बच्चा दूध पीने लगे। बच्चे ने दूध पीना छोड़ दिया है, पहले बच्चा दूध पीता था अच्छे से, लेकिन अब बच्चा दूध नहीं पीता है। चाहे आपका बच्चा जो है बोतल से फीडिंग करता हो या फिर आपकी ब्रेस्ट फीडिंग करता हो, पहले बच्चा फीडिंग करता था लेकिन अब उसने अचानक से छोड़ दिया। तो देखिए यहाँ पर दो तरीके हैं फीडिंग के। पहला बोतल से फीडिंग या फिर जो भी फीडिंग करता है बच्चा, चाहे गाय का मिल्क पीता है या फिर फार्मूला मिल्क पीता है, जो भी करता है बोतल से फीड करता है। सेकेंडली बच्चा मदर की ब्रेस्ट फीडिंग करता है। तो दोनों की नज़र कैसे उतारनी है, क्या करना है, कैसे करना है कि बच्चा जो है हमारा दूध फिर से पीने लगे। तो देखिए दोस्तों, पहला पॉइंट कि जब भी आप बच्चों को दूध पिलाती हैं, चाहे किसी भी वे में पिलाएं, इस बात का ध्यान रखें कि हमेशा बच्चे को जो दूध पिला रही हैं आप हमेशा उसको छुपा करके पिलाएं। बोतल से पिला रही हैं तो बोतल का कवर हो आता है उसको यूज़ करें या फिर हैंकी वगैरह यूज़ करें, जिससे कि कोई अदर पर्सन जो है बच्चे को देखे नहीं दूध पीते हुए कि उसने इतना पिया, इतना पिया, इतना पिया कि पूरी बोतल ही फिनिश कर दी। इस बात का ध्यान रखें कि हमारा बच्चा जब भी कुछ खाता है, पीता है या कुछ भी करता है तो वो किसी के सामने आप ना करें। इवन घर के भी लोग हैं तब भी उनके सामने बच्चों को जो है खुले में खाना या दूध वगैरह ना खिलाया करें। इससे क्या होता है कि बच्चे को जो है नज़र लग जाती है। भले ही जो है घर के मेंबर चाहते हैं कि मेरा बच्चा और अच्छे से खाए, अच्छा है जो आज इसने इतना खा लिया, लेकिन उनके मन में एक ये चीज़ आ जाती है कि अरे आज तो बच्चे ने जो है पूरी बोतल दूध पी लिया, अरे आज तो बच्चे ने पूरा बाउल फिनिश कर दिया है। तो इस बात का ध्यान रखें कि आप किसी भी पर्सन के सामने बच्चे को खाना पीना ना खिलाएं ज़्यादा। कोशिश करें कि बच्चों को अलग लेके जाएं, अकेले लेके जाएं, वहाँ पे बच्चे को बैठ करके खाना खिला दें जब तक कि आपका बच्चा एक साल का नहीं हो जाता, ठीक है ना। उसके बाद अब बात आती है कि बच्चा दूध नहीं पी रहा है तो करना क्या है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम जान लेते हैं कि बच्चा बोतल से फीडिंग करता है तो आपको क्या करना है। देखिए दोस्तों, बच्चा जो है जैसे मान लीजिए बोतल से दूध फीड करता है, चाहे ये दूध जो है आपने गाय का लिया हो या फिर ये जो दूध है आपने जो फार्मूला मिल्क वगैरह जो होते हैं उससे आपने बनाया है, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप उसको ले लीजिए, ठीक है। अब इस दूध को आपको क्या करना है, गर्म करना है। गैस पर आपको जो है इसको हल पहले जो है गर्म कर लेना है अच्छे से। उसके बाद जब ये दूध गुनगुना हो या फिर गर्म हो, बच्चे के लिए आप प्रिपेयर कर रही हैं, उसी गैस में आपको क्या करना है, एक चाकू, नोकीला चाकू को ध्यान रखिएगा इस तरीके से, ठीक है। उसको जो है आपको गैस पे उसको भी गर्म कर लेना है, ठीक है। ये गरम चाकू जो है आपको इतना गर्म कर लेना है कि बिल्कुल मतलब बिल्कुल बहुत ज़्यादा गर्म कि आप इसको छू भी ना पाए, मतलब जल सकते हैं, इतना गर्म आपको करना है। उस चाकू को आपको गर्म कर लेना है अच्छी तरीके से। फिर जो बच्चे का दूध है, चाहे वो कोई सा भी दूध हो वो मैटर नहीं करता है, लेकिन आपको दूध बच्चे का साइड में रखना है, चाकू को अच्छी तरीके से गर्म करना है और उस गुनगुने दूध में आपको क्या करना है, ये जो गर्म चाकू है इससे आपको इस तरीके से कट लगाना है, ठीक है।
ये कट आपको जो है सात बार लगाना है, ठीक है। ऐसा आपको दिन भर में तीन बार करना है, ठीक है। और यही दूध फिर आपको अपने बच्चे को पिलाना है। इससे क्या होगा कि जो भी बच्चे को नज़र लगी होगी दूध वगैरह की, पहले आपका बच्चा पूरे अच्छे से पीता था लेकिन अब नहीं पी रहा है, तो इससे क्या होगा कि वो जो नज़र है वो कट जाएगी और बच्चा इजीली दूध पी लेगा। ऐसा आप जो है इतवार कर सकती हैं और बुधवार कर सकती हैं। इन दोनों दिन में से कोई से भी दिन आप इस तरीके से नज़र उतार सकती हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। लेकिन दिन भर में जब भी आप बच्चे को एक दिन, जैसे इतवार के दिन आपने या फिर संडे के दिन, दिन भर में जितनी बार भी बच्चे को दूध दे रही हैं तो आप इस प्रोसेस को करके दीजिए, जिससे कि बच्चे की नज़र जो दूध की है वो ईजिली उतर सके और आपका बच्चा रेगुलर वे में दूध पीना स्टार्ट कर दे, ठीक है। ये तो बात हो गई बोतल से। सेकेंडली बात आती है कि अब बच्चे को आप जो है अपनी फीडिंग कराती हैं, ठीक है। तो बच्चे ने फीडिंग छोड़ रखी है, तो देखिए इसके लिए आपको क्या करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जब भी आप अपने बच्चे को फीडिंग करा रही हैं, ठीक है, जब भी आप बच्चे को अपनी फीडिंग कराएं तो आपको जो है बच्चे की नज़र उसी टाइम उतारनी है जब आप बच्चे को फीडिंग करा रही हैं। ये नज़र जो है आपको, जैसे कि मान लीजिए कोई अदर घर में आपकी मम्मी हो, सासू माँ हो या कोई और हो, उनसे आप उतरवा सकती हैं। या फिर आप क्या करें, आप कोई नहीं है आपके घर में, कोई बात नहीं, आप बच्चे को दूध पिलाते रहिए, आपका बच्चा मिल्क फीड कर रहा है, उसी टाइम पे फीडिंग करते करते टाइम पे ही आपको बच्चे की नज़र उतारनी है। मतलब आप समझ रहे हैं ना, ऐसा नहीं है कि आपने दूध पिला के उसको हटा दिया, नहीं, बच्चा दूध पी भी रहा है और उसी बच्चे ने दूध पीने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और दूध पीने के साथ साथ ही आप बच्चे की जो है नज़र उतार दीजिए। भले नज़र उतारने के बाद आप जो है बच्चे को साइड से करके फिर चाहे उस नज़र को जो भी करना है, जिस भी प्रकार से नज़र उतार रहे हैं, चाहे आप बाती से उतार रहे हैं, चाहे आप मिर्च राई वगैरह से उतार रहे हैं, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं तरीका, या नमक से उतार रहे हैं, जैसे भी उतार रहे हैं, वो तरीका आपको जो है बच्चे को फीड कराते कराते ही उतार लेना है अच्छे से नज़र। उसके बाद बच्चे को हटा करके आप अकेली हैं तो उसको जो है कर देना है, जो भी करना है। उसके बाद हाथ पैर अच्छे से धुल करके तब फिर बच्चे को लेना है। या फिर अगर कोई अदर पर्सन है आपके घर में तो सिंपली आप बच्चे को फीड कराते रहिए। आपके घर में जो कोई अदर पर्सन है वो उस टाइम पे जो है बच्चे की और आप बच्चा जो फीडिंग कर रहा है उसी टाइम पे नज़र उतार दीजिए, जिससे कि क्या होगा कि दूध पीते जो बच्चे दूध नहीं पीते, मदर का दूध छोड़ देते हैं, उन बच्चों की नज़र उतर जाती है, क्योंकि बच्चे जो है दूध पीते पीते बच्चे को नज़र लगी है। इस बात देखिए, हाँ, ऐसा होता है कि हम बच्चे को फीडिंग करा रहे हैं, अचानक से कोई आ गया और बच्चा फीड कर रहा है, अच्छा भाई बच्चा दूध पी रहा है, अच्छा भाई बच्चा फीडिंग कर रहा है, अच्छा तो मेरे छोटे साहब जो हैं फीडिंग कर रहे हैं, दूध पी रहे हैं, तो क्या होता है बच्चे को नज़र लग जाती है, ठीक है ना। तो आप उस टाइम पे एकदम से हटा करके बच्चे को ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिए कि आप जो है थोड़ा जो है बच्चे को जब भी फीडिंग कराएं तो एक आंचल ले लें, जिससे कि बच्चे जो है पूरे अच्छी तरीके से कवर रहे तभी फीडिंग कराएं, जिससे कि बच्चे को नज़र ना लग सके। और अगर बच्चा नज़र लग जाती है तो आपको सिंपली क्या करना है, जब बच्चा फीडिंग कर रहा हो, फीडिंग करते करते ही बच्चे की नज़र उतारनी है। इतना सा काम आपको करना है, ठीक है। इसके अलावा मदर्स को अगर कम मिल्क आ रहा है तो मैंने इस पर भी एक वीडियो बनाई है कि आप अपने स्तनों की नज़र कैसे उतार सकती हैं। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कीजिएगा। अगर आपको जो है पहले अच्छे से मिल्क आता था लेकिन अब नहीं आ रहा है तो उसका क्या रीज़न है, उसके लिए आप कैसे नज़र उतार सकते हैं, उसका भी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे कि आपको जो है काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो अभी मैं आप समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है। अगर आपका बच्चा बोतल से फीडिंग करना है तो आपको चाकू से उसमें जो है कट लगाने हैं, और अगर आपका बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग करता है तो आपको जो है उसकी फीडिंग करते करते ही नज़र उतारनी है। ध्यान रखिएगा, दोनों तरीके आपको इतवार और बुधवार ही करने हैं। ये जो तरीका है आपको दिन भर में एक बार किसी भी दिन कर सकते हैं, और वो जो दूध जो कट करने का तरीका है वो आपको इतवार या बुधवार को जितनी बार आप दूध पिलाते हैं उस टाइम पे आपको कट करके बच्चों को दूध पिलाना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप करिए, आपके बच्चे को जो दूध की नज़र है वो ईजिली उतर जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक बड़ा सा हिट दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और वीडियो SHARE जरूर कीजिएगा अदर मम्मीज़ और पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके उनकी बेबीज़ के लिए। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को तो SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिएगा इसी तरीके की यूज़फुल वीडियोज़ देखने के लिए हमारे छोटे-छोटे बच्चों के लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.